नमस्कार, मैं हूं साक्षी। Bihari news में आपका स्वागत है। अब खबरों की ओर बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर। सूचना और जनसंपर्क विभाग में फोटोग्राफी प्रतियोगिता की बढ़ाई तिथि। बिहार में प्रति व्यक्ति आय में हुई बढ़ोतरी। KK Pathak ने इंटरमीडिएट की पढ़ाई को लेकर दिया नया आदेश। राज्यसभा के 6 सीटों के लिए NDA 3 उम्मीदवार करेंगे नामांकन। ईशान किशन को लेकर बीसीसीआई ने उठाए सख्त कदम। इसके साथ ही बढ़ते हैं शाम तक की बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। सूचना और जनसंपर्क विभाग ने फोटोग्राफी प्रतियोगिता की बढ़ाई तिथि। बिहार सरकार की सूचना एवं जनसंपर्क विभाग ने फोटोग्राफी और वीडियोग्राफी प्रतियोगिता की तिथि को बढ़ा दिया है। आपको बता दें कि फोटोग्राफी और वीडियोग्राफी प्रतियोगिता का आयोजन किया गया है और विभाग ने कहा है कि जनता की मांग पर भाग लेने की तिथि को बढ़ाया गया है। जन भागीदारी वीडियो और फोटोग्राफी प्रतियोगिता में भाग लेने के लिए अब 16 फरवरी तक आवेदन किया जा सकता है। इसमें आप फोटो और वीडियो बनाकर भेज सकते हैं। इसमें जीतने वाले प्रतिभागी को लाख रुपए तक का इनाम मिलेगा। अधिक जानकारी के लिए state.bihar.gov.in IPRD Bihar/citizenhome.html पर विजिट किया जा सकता है। वहीं इस प्रतियोगिता की थीम सुशासन के कार्यक्रम के अंतर्गत 7 निश्चय 2 के तहत युवाओं को रोजगार के बढ़ते अवसर है। इंटरनेट और ऐप से रेडियो के दायरे में इजाफा। आज पूरा विश्व रेडियो दिवस मना रहा है। स्मार्टफोन, इंटरनेट और ऐप ने रेडियो के दायरे को बढ़ा दिया है। बताया जाता है कि रेडियो भागलपुर पहले सिर्फ अंग और संथाल परगना तक ही सीमित था, लेकिन अब पूरे भारत के लोग सहित दूसरे राज्यों के लोग भी अंगिका भाषा को सुन रहे हैं। विदेशों में रह रहे लोग भी अंगिका भाषा को सुनने में सक्षम हैं। पोस्ट कार्ड के माध्यम से लोग आज भी फरमाइश करते हैं। भागलपुर आकाशवाणी केंद्र से प्रसारित कार्यक्रम को दुबई, नेपाल, कतर, बांग्लादेश सहित अन्य देशों में भी सुना जाता है। रेडियो अच्छा के साथ ही एक सस्ता माध्यम है। किसान, युवा, महिला, मजदूर सहित हर वर्ग के लोग इसका आनंद लेते हैं। बिहार में प्रति व्यक्ति आय में हुई बढ़ोतरी। बिहार की विकास दर साल 2023-24 में 10% से अधिक है और इसके साथ ही बिहार देश में तेजी के साथ विकास करने वाला राज्य है। राज्य के प्रति व्यक्ति आय में पिछले साल की तुलना में 13.9% का इजाफा हुआ। राज्य में सरकार ने आर्थिक गतिविधियों में बढ़ोतरी के लिए काम किया। यहाँ अर्थव्यवस्था में 15.5% की दर से बढ़ोतरी दर्ज की गई। दरअसल उप मुख्यमंत्री सम्राट चौधरी ने विधानमंडल के दोनों सदनों में आर्थिक सर्वे को पेश किया और इसमें ही ये बात निकलकर सामने आई है। वहीं जहां जीएसडीपी 7.5 लाख करोड़ होने का अनुमान लगाया गया है, प्रति व्यक्ति आय बढ़कर 59,637 रुपए होने का अनुमान है। सामाजिक सेवाओं पर होने वाले खर्च में भी बढ़ोतरी दर्ज हुई है। KK Pathak ने इंटरमीडिएट की पढ़ाई को लेकर दिया नया आदेश।
शिक्षा विभाग के अपर मुख्य सचिव KK Pathak ने इंटर की पढ़ाई को लेकर नया आदेश दिया है। अब इंटरमीडिएट की पढ़ाई डिग्री कॉलेज से अलग होगी। इसके लिए एक समिति का गठन किया गया। ये समिति इस नए कार्य पर नजर बनाए रखेगी और इसके साथ ही 10वीं और 12वीं की पढ़ाई में सुधार का भी प्रयास होगा। इसे लेकर शिक्षा विभाग ने आदेश जारी कर दिया है और साल 2025 में होने वाली बोर्ड की परीक्षाओं के दौरान कक्षा 9वीं और 11वीं की पढ़ाई उसी परिसर में करवाई जाएगी। माध्यमिक निदेशक कन्हैया प्रसाद श्रीवास्तव की अध्यक्षता में उच्च स्तरीय समिति का गठन हुआ। माध्यमिक शिक्षा के उप निदेशक शिवनाथ प्रसाद को समिति का संयोजक बनाया गया है। राज्यसभा के 6 सीटों के लिए NDA के 3 उम्मीदवार करेंगे नामांकन। बिहार में राज्यसभा के 6 सीटों पर चुनाव होने वाला है और इसमें NDA के 3 प्रत्याशी बुधवार को नामांकन करने वाले हैं। इसमें बीजेपी से भीम सिंह और धर्मशीला गुप्ता के साथ ही जदयू के संजय झा शामिल है। विधानसभा के सचिव कक्ष में तीनों नेता नामांकन दाखिल करेंगे और इसमें एक मौके पर बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार, उप मुख्यमंत्री सम्राट चौधरी और विजय कुमार सिन्हा सहित अन्य वरिष्ठ नेता मौजूद रहेंगे। 14 फरवरी को NDA के नेता नामांकन करने वाले हैं। वहीं इसकी अंतिम तिथि 15 फरवरी तक की है। विधायकों की संख्या के आधार पर 6 में से 3-3 सीटें NDA और महागठबंधन की होगी। राजद ने भी अपने उम्मीदवार के नाम का ऐलान किया है। राजद से मनोज झा लगातार दूसरी बार राज्यसभा के लिए जाएंगे। फिलहाल राजद ने अपने दूसरे उम्मीदवार की घोषणा नहीं की है। बिहार बोर्ड की इंटर की परीक्षा शांतिपूर्ण ढंग से खत्म। बिहार बोर्ड की इंटर की परीक्षा शांतिपूर्ण ढंग से समाप्त हो गई। 1 फरवरी से परीक्षा की शुरुआत हुई थी। आखिरी दिन इंटरमीडिएट साइंस, कॉमर्स और कला संकाय के अलग अलग विषयों का एग्जाम हुआ। पूरे परीक्षा में दूसरे के बदले परीक्षा देने के आरोप में 45 परीक्षार्थियों को पकड़ा गया और इनके ऊपर एफआईआर दर्ज कर कानूनी कार्रवाई की जा रही है। सबसे अधिक नालंदा जिले में 16 मुन्ने भाई पकड़े गए, जबकि पूरे राज्य में परीक्षा के दौरान कदाचार करते 206 परीक्षार्थियों को पकड़ा गया। इन्हें परीक्षा से निष्कासित कर दिया गया है। मालूम हो कि इस बार परीक्षा में 13,43,052 परीक्षार्थी शामिल हुए और इसमें 6,26,431 छात्राएं और 6,77,921 छात्र उपस्थित रहे। 1523 केंद्रों पर इंटर की परीक्षा ली गई और इसमें पटना जिले में 78 परीक्षा केंद्रों का निर्माण किया गया था। बिहार के किसी भी हिस्से से 5 घंटे में पटना पहुंचना हुआ संभव। बिहार के किसी भी हिस्से से 5 घंटे के अंदर अब पटना पहुंचने का लक्ष्य पूरा हो चुका है। विधानमंडल के दोनों सदनों में पेश आर्थिक सर्वेक्षण में इस बात की जानकारी सामने आई। इस लक्ष्य को पूरा करने के लिए सरकार ने 2005 से 2024 तक सड़क और पुल निर्माण में कुल 1,54,208 करोड़ रुपए खर्च किए हैं। बिहार राज्य पुल निर्माण निगम लिमिटेड ने राज्य में 15,194 करोड़ से 1,086 करोड़ पुलों को बनाया। साल 2023-24 में 16 नई परियोजनाएं मिली। पटना का लोहिया पथ चक्र और सारण का डबल डेकर फ्लाईओवर जरूरी परियोजनाओं में शामिल है। वहीं राज्य में एनएच की 26 परियोजनाओं पर लगातार काम जारी है। पटना मेट्रो कॉरिडोर 1 के दानापुर में पियर कैप लगाने का काम शुरू।
पटना मेट्रो कॉरिडोर 1 के सगुना मोड़ दानापुर में एलिवेटेड लाइन में प्री कास्ट पियर कैप लगाने का काम शुरू हो गया है। सगुना मोड़ से कैंट की ओर दानापुर स्टेशन का निर्माण कार्य जारी है। प्री कास्ट पियर कैप लगने के बाद you girder लगाया जाएगा। पाटलिपुत्र से दानापुर तक कॉरिडोर 1 के एलिवेटेड का निर्माण कार्य हो रहा है। मालूम हो कि कॉरिडोर 1 में 17.73 किलोमीटर लंबे लाइन का निर्माण कार्य किया जाएगा। वहीं दानापुर, सगुना मोड़, आरपीएस मोड़, पाटलिपुत्र, मीठापुर, रामकृष्ण नगर और जगनपुरा में एलिवेटेड स्टेशन बनेगा, जबकि पटना चिड़ियाघर, रुकनपुरा, विद्युत भवन, विकास भवन और पटना जंक्शन में अंडरग्राउंड स्टेशन का निर्माण किया जाएगा। ईशान किशन को लेकर बीसीसीआई ने उठाए सख्त कदम। ईशान किशन आईपीएल की प्रैक्टिस में जुटे हैं। वहीं अब इनके लिए बीसीसीआई ने सख्त फैसला लिया है। मालूम हो कि रणजी ट्रॉफी का शुरुआती दौर खत्म होने ही वाला है। वहीं 16 फरवरी को इसका ग्रुप चरण का आखिरी मैच खेला जाएगा। ईशान किशन, कुणाल पांड्या और दीपक चहर अपने अपने राज्यों की टीमों के लिए नहीं खेल रहे हैं। वहीं अब इनका खेलना बीसीसीआई ने जरूरी कर दिया है। बताया जाता है कि खिलाड़ियों में अनुशासन पैदा करने के लिए बीसीसीआई ने फैसला लिया है। इन खिलाड़ियों को अब रणजी का मैच खेलना होगा। गुजराती ठग वाले बयान मामले में Tejashwi Yadav को कोर्ट से मिली राहत। पूर्व उप मुख्यमंत्री Tejashwi Yadav को कोर्ट से बड़ी राहत मिली है। सुप्रीम कोर्ट ने गुजरातियों को ठग बताने वाले बयान पर दर्ज मानहानि के केस को निरस्त कर दिया। इससे पहले Tejashwi Yadav ने इस बयान को वापस लेने की बात कही थी। शीर्ष अदालत ने माफीनामा को स्वीकार कर लिया। जस्टिस AS ओका और जस्टिस उज्जवल भुइयां की बेंच ने सुनवाई की, साथ ही अपना फैसला सुनाया। इससे पहले 29 जनवरी को पूर्व उप मुख्यमंत्री ने कथित टिप्पणी को वापस लेते हुए उचित बयान दाखिल करने का आदेश दिया था। बताया जाता है कि 19 जनवरी को सुप्रीम कोर्ट में एक हलफनामा आरजेडी नेता की ओर से दाखिल हुआ था और इसमें बयान को वापस लिया गया था। वहीं अब कोर्ट ने दर्ज मानहानि के केस को निरस्त करते हुए Tejashwi Yadav को बड़ी राहत दी है। दिग्विजय सिंह ने की Tejashwi Yadav की तारीफ। कांग्रेस से राज्यसभा सांसद दिग्विजय सिंह ने Tejashwi Yadav की तारीफ की है। दरअसल Tejashwi Yadav ने सदन में आधे घंटे से अधिक समय का लंबा भाषण दिया। इस दौरान इन्होंने सीएम नीतीश कुमार और भाजपा को अपने निशाने पर लिया। इसको लेकर दिग्विजय सिंह ने कहा है कि आज तुम्हारे भाषण के बाद लालू प्रसाद यादव भी गौरवान्वित हुए होंगे। लालू जी ने आडवाणी का रथ रोका था, Tejashwi Yadav ने आज नरेंद्र मोदी का रथ रोकने का आह्वान किया। कांग्रेस नेता ने कहा है कि उन्हें Tejashwi Yadav के साहस पर गर्व है। ईडी और सीबीआई से बड़े बड़े नेता डर गए हैं, लेकिन नेहरू गांधी का और लालू यादव का परिवार इससे नहीं डरा है, इनके सामने झुका नहीं है। दिग्विजय सिंह ने मिलकर लड़ने और जीतने की बात कही है। जदयू विधायक Bimar Bharti के पति गिरफ्तार। जदयू विधायक Bimar Bharti के पति गिरफ्तार हो गए हैं। विधायक के अनुसार वो पटना के हाथीदह थाना क्षेत्र के राजेंद्र सेतु को पार कर रही थी। इस दौरान पुलिस ने उन्हें रोक लिया और साथ ही पति अवधेश मंडल और बेटे राजकुमार को अपनी गाड़ी में बैठाते हुए मोबाइल छीन लिया। उन्होंने कहा है कि उन्हें जल्दी मीटिंग में जाना था, हमने कोई गुनाह नहीं किया है। गाड़ी में किसी भी प्रकार का क्या कोई हथियार था, Bimar Bharti ने कहा है कि उन्हें रोकने का कारण नहीं बताया गया, वो पार्टी के साथ है। वहीं अवधेश मंडल ने कहा है कि विधायक जी आगे जा रही थी, दो गाड़ी पीछे थी, उसमें लाइसेंसी हथियार था, लाइसेंस हमारे पास है, अगर हम दोषी है तो ये जांच का विषय है। तेज प्रताप यादव ने बिना नाम लिए चेतन आनंद पर साधा निशाना। आरजेडी नेता तेज प्रताप यादव ने बिना नाम लिए चेतन आनंद पर निशाना साधा। दरअसल NDA सरकार फ्लोर टेस्ट में पास हो गई। वहीं आरजेडी के विधायक चेतन आनंद ने नई सरकार का साथ दिया। सरकार के समर्थन में इन्होंने वोट किया और इसके साथ ही कहा कि उनके साथ भेदभाव होता था, हमें ठाकुर के कुएं का ताना मारा जाता था, अब सबको मालूम हो जाएगा कि ठाकुर के कुएं में बहुत पानी है। उनकी मां लवली आनंद जो पूर्व सांसद है, आरजेडी ने उनकी अनदेखी की। इधर उनके पिता की रिहाई के बाद विवाद खड़ा होने के बाद उन्होंने अपमानित महसूस किया। वहीं अब इसे लेकर पूर्व मंत्री तेज प्रताप यादव ने कहा है कि लेकिन तुम्हारे आंखों में पानी बिल्कुल भी नहीं है, ये साबित हो गया है। बिहार में जल्द खुलेगी तीसरी सेंट्रल यूनिवर्सिटी। बिहार सरकार के शिक्षा मंत्री विजय चौधरी ने बड़ा ऐलान किया है। उन्होंने कहा है कि बिहार में जल्द तीसरी सेंट्रल यूनिवर्सिटी खुलेगी, इसके भूमि अधिग्रहण का काम जारी है। इसके साथ ही उन्होंने इस बात का भी ऐलान किया है कि आने वाले वित्त वर्ष 2024-25 में राज्य के सभी माध्यमिक उच्च माध्यमिक स्कूलों में कंप्यूटर शिक्षा की शुरुआत कर दी जाएगी और इसके साथ ही कंप्यूटर लैब की भी स्थापना होगी। वहीं डिग्री कॉलेज नहीं रहने वाले अनुमंडलों में जमीन मिलने के बाद इसकी स्थापना की जाएगी। शिक्षा मंत्री ने जानकारी दी है कि गुणवत्तापूर्ण शिक्षा के लिए बिहार में शिक्षकों की बहाली ली जा रही है। स्कूल भवन की कमी को भी जल्द दूर कर लिया जाएगा। 12वीं पास युवाओं के लिए रोजगार का सुनहरा अवसर। सिवान के महादेव रोड में स्थित जिला निबंधन एवं परामर्श केंद्र में 16 फरवरी को एक दिवसीय रोजगार मेला लगेगा। श्रम संसाधन विभाग की ओर से इसका आयोजन किया जा रहा है। डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन और इंटरव्यू के आधार पर रोजगार कैंप में शामिल हो सकते हैं। सुबह के 10 बजे से लेकर के शाम के 4 बजे तक कैंप का आयोजन हुआ है और कस्टमर एग्जीक्यूटिव के 16 पदों पर बहाली ली जाएगी। चयनित युवाओं को 10,000 से अधिक की सैलरी मिलेगी और इसके साथ ही TA, DA और इंश्योरेंस की सुविधा भी मिलेगी। सर्टिफिकेट के साथ Aadhaar card, passport size photo और पैन कार्ड, योग्यता प्रमाण पत्र और शैक्षणिक प्रमाण पत्र को रोजगार के लिए लाना जरूरी है। बीते दिन हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का आप लोगों में से बहुत सारे लोगों ने अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिख कर दिया है। जिन्होंने हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब दिया है उनके नाम है गोनर शर्मा, नवल किशोर झा, सदुल्ला पालवी, बाबुल मरांडी, रंजीत मिश्रा, कुमारी अलका, राजकिशोर महतो, आयुष रैना, मोहम्मद शकीर हुसैन, शैलेश कुमार, कृतिका सुकुमार सिंह बादल, कुलदीप कुमार, विनय कुमार, अर्जुन राम, रवि शंकर। इसके साथ ही बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का हमारा सवाल है, क्या आप आज के समय में रेडियो सुनते हैं? आप अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं। आज के लिए इतना ही। बिहार की तमाम खबरों के साथ बने रहने के लिए देखते रहे Bihari news. और साथ ही अगर आप YouTube से देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना और अगर आप Facebook से देख रहे हैं तो पेज को लाइक करना ना भूलें। धन्यवाद।